अंदर के लिए पेंट जब ख़रीदने जाते हैं Berger और एशियन में कंपेयर करने के लिए आज की video में सारी डिटेल देने वाला हूँ। सबसे कम प्राइस का पेंट जो है बेसन लाइट के अंदर और एशियन के अंदर ट्रैक्टर स्पार्क के अंदर क्वालिटी और शाइनिंग और गारंटी की बात करते हैं। इससे भी बढ़िया की क्वालिटी के आगे बताऊंगा। Berger लाइट के अंदर पंद्रह परसेंट क्वालिटी में, एशियन में टेन परसेंट, शाइनिंग में टेन परसेंट Berger में, और यहाँ पे एशियन के अंदर ट्वेंटी फाइव परसेंट गारंटी दोनों की नहीं। इसका मतलब ये दो सबसे कम और कम प्राइस और सबसे कम बिकने वाले पेंट है। और ये बेसन लाइट में जो है ट्वेंटी फाइव परसेंट हो गया है, ट्रैक्टर स्पार्क में थर्टी फाइव परसेंट हो गया है। इससे आप पता लगा सकते हैं कि कौन सा बेहतर है। और इसी तरह से मैं आगे बताते रहूँगा, तो आपको video को पूरा देखना होगा और समझना होगा कि कौन सा पेंट सही होने वाला है। तो चलिए अब बढ़ते हैं बेसन एमोलेशन और ये Berger का और ट्रैक्टर एमोलेशन एशियन का क्वालिटी आपके सामने रखी गई है, आप यहाँ पे स्क्रीन पे देख सकते हैं। यहाँ पे मैं सेलिंग की बात इसलिए कर रहा हूँ कि एशियन का सेलिंग नहीं होता है मगर बेहतर है। गारंटी की इसलिए बात कर रहा हूँ, ये गारंटी कब मिलेगी मैं आप बाद में बताऊँगा। सेम इसी में बेसन ग्लो एमोलेशन में सेम बेसन ग्लो आता है जो कि Berger में सेम इसी की तरह की परसेंटेज आपको देखने को मिल सकती है वहाँ पे। बस एशियन में बात करें तो ट्रैक्टर एमुलेशन के साथ साथ ट्रैक्टर शाइन आता है, उन दोनों के बारे में बात करूंगा। बेसन ग्लो के पहले बात कर लेते हैं। सेम परसेंटेज उसमें देखने को मिल सकता है, इसमें क्वालिटी में कुछ फ़र्क नहीं है, सिर्फ एक्सिम भी नाम एक्स्ट्रा रखा गया है। इसी के साथ जो ट्रैक्टर शाइन की बात करें हैं, क्वालिटी, शाइनिंग, सेलिंग, यहाँ तक कि गारंटी बहुत ही बढ़िया और बहुत ही अच्छी देखने को मिल सकती है। यहाँ पे ट्रैक्टर शाइन आपको लगाने के लिए घर पे सबसे मेरे हिसाब से बेहतर है, प्राइस में, गारंटी में, सेलिंग में। इसके मुकाबले में अगर Berger में देखा जाए, रंगोली टोटल केयर का Berger में मिलता है, उसके मुकाबले में वही सही है। अब बात करते हैं अपो क्वालिटी प्रीमियम एमोलेशन और वेदर कोट चैम्प के बारे में। तो वेदर कोट चैम्प में शाइनिंग जो है 55% होती है और इसी के साथ साथ में शाइनिंग 45% अपो क्वालिटी की होती है। क्वालिटी और 45% और सेम क्वालिटी इसमें वेदर कोट में 40%। ये जो वेदर कोट चैम्प है अंदर और बाहर के लिए काम आता है। बस आपको क्वालिटी जो है इंटीरियर यानी बाहर अंदर के लिए ही काम आता है। तो आगे बढ़ते हैं और बेहतर बेहतर अच्छे अच्छे पेंट देखते हैं। सबसे पहले अगर आप नहीं हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। के अंदर आने वाले इजी क्लीन अलग है, इजी क्लीन फ्रेश अलग है, मगर प्राइस सेम है। तो बताते हैं इजी क्लीन के परसेंटेज और शाइनिंग 85% है और यहाँ पे क्वालिटी की बात करें 92% है। प्राइस दोनों की सेम है इजी क्लीन फ्रेश के मुकाबले में। और इसी के साथ साथ अपो क्वालिटी एडवांस जो है इसकी क्वालिटी 85% है और शाइनिंग इसकी 85% ही है। इन तीनों की प्राइस सेम है इजी क्लीन फ्रेश के बराबर में। इसकी 75 परसेंट कितना है इजी क्लीन फ्रेश का आप देख सकते हैं स्क्रीन पे, मगर इसके अंदर खुशबू होती है, वो खुशबू होती है मोगरे की। और इसी के साथ में रॉयल ऑक्टोमोस जो होता है, इसकी परसेंटेज भी आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। इसकी खुशबू भी होती है और इसकी खुशबू चंदन की होती है। आप इसको बढ़िया स्मेल आप इसमें समझ सकते हैं, शाइनिंग में आप देख लिए हैं। तो चलिए इससे भी बढ़ के थोड़ा महंगे वाला पेंट देख लेते हैं। इजी क्लीन फ्रेश की और अपो क्वालिटी एडवांस की, इजी क्लीन की और रॉयल ऑक्टोमोस की परसेंटेज आप स्क्रीन पे देख ही रहे होंगे। इससे थोड़े महंगे आने वाले ये जो बहुत बहुत बड़े बड़े अमीर लोगों के लिए शायद बहुत ही ठीक रहेगा। रॉयल एमोलेशन सिलिक जो Berger का और सिलिक ग्लैमर और यहाँ पे रॉयल अपस्पारिका, ये जो आपको मैं स्क्रीन पे दिखा रहा हूँ, इनकी ऊपर की जो सेम प्राइस होती है ऊपर वालों की सिलिक और रॉयल की, जो और सिलिक ग्लैमर और रॉयल स्पारिका जो होता है इनकी प्राइस सेम होती है। तो इससे भी बढ़ के थोड़े और भी बहुत महंगे पेंट है, मगर मैं एशियन और Berger में कंपेयर करके आप जो बताऊं, यहाँ से ये महंगे इतने महंगे हैं जो अगर आपको ज़्यादा पैसा है तो आप लगा ही सकते हैं, मगर इतने अच्छे मेरे को तो लगते नहीं है। अगर मैं आपको बात करूँ इसकी प्राइस की, क्यों नहीं बता रहा हूँ कि इसके अंदर वाइट ही आता है, इसके अंदर कलर नहीं आता है। जब आपको कलर दिया जाता है डीलर के पास, इसके अंदर टिंट मिला के दिया जाता है। तो इससे भी बड़ा आप समझ सकते हैं कि कब भी महंगा होगा, लाइट कलर होगा तो आपको सस्ते में मिलेगा, अगर डार्क कलर होगा तो बहुत महंगे में मिलेगा। तो चलिए अब और दो कलर बताते हैं। Berger
silk beauty Eayse जो सबसे ऑयल शाइनिंग आने वाली है, सुपर क्वालिटी आने वाली है, नो बैक्टीरिया होंगे, ऑटोमेटिक खुशबू होगी, इजी होगी वॉश करने के लिए, हंड्रेड परसेंट सही है, सबसे महंगा भी है। इसी के साथ साथ में जो रॉयल हेल्थ शील्ड का जो है उसी की ऑयल शाइनिंग होगी, सुपर क्वालिटी होगी, नो बैक्टीरिया होंगे, ऑटोमेटिक खुशबू होगी, इजी करने के लिए वॉश होगा, हंड्रेड परसेंट सही होगा। जो मैंने अभी आपके स्क्रीन पे जो भी पेंट बताए हैं, ये मैंने किसी को ठेस पहुंचाने के लिए नहीं कहे हैं। मैं जो इस्तेमाल किया है इसी के ऊपर मैंने कहा है कि कौन सा पेंट अच्छा आ सकता है, इसमें पानी कैसे मिलाते हैं और हर जानकारी आप चाहिए तो पेंट के बारे में हर सारी जानकारी मेरे चैनल पे है। अगर वो जानकारी जानना चाहते हैं कलर कॉम्बिनेशन के बारे में या फिर Toukan के बारे में, लेफ्ट या राइट पे क्लिक करके वो वाला video देख सकते हैं ना।